हेलो दोस्तो तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं थ्री वे टू पोजिशन नॉर्मल कुलोज़िड और डिरेक्ट एक्टिव सोलोनोड वाल स्प्रिंग रिटन के बारे में दोस्तो इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी टू वे और टू पोजिशन वाल के बारे में तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तो इसके अलावा एक वाल और होती है जो थ्री वे टू पोजिशन नौर्मली ओपन होती है ये नौर्मली क्लोजिट है तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे फिर नेक्ट वीडियो में हम आपको उसके बारे में बता देंगे दोस्तो वीडियो को अंतक देखे लास्ट में हम एनिमेशन के जरीए भी आपको समझाने की कोशिस करेंगे दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब जरू कर ले हम अपने इसी चैनल पर नुमेटिक और हाइड्रोलिक के अलावा और भी चीजों के बारे में जो मेकेनिकल में आती है आपको सिखाने की कोशिस करेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं अब दोस्तों आपको यहां पर यह एक सर्किट दिखाई दे रहा होगा और यह हमारी जो है थ्री बाई टू सॉलो नाइट वाल है जिसका यहां पर हमने सर्किट बनाया है तो यहां पर यह एक सिलेंडर है और यह सिंगल एक्टिंग सिलेंडर है तो यह सिंगल एक्टिंग चलेंडर एक साइड से इसमें एर जाती है और दूसरी साइड से स्प्रिंग के मदद से ये वापस रिवर्स आता है तो यहाँ पे हमने इस वाल को लगाया है तो इसके बारे में हम आपको थोड़ा समझाएंगे तो आप वीडियो को पूरा अंतक देखे लाश्ट में हम आपको एनिमेशन के जरीए भी बता देंगे तो यहाँ पे आप देखें इधर ये स्प्रिंग है और यहाँ पे एक प्लग है जिसके अंदर सप्लाई जाती है जो सप्लाई आने पे इस पूल इधर फॉरवर्ड हो जाता है अब तो उसमें जब यहाँ पे यह जो इसकी डू पोजिशन है एक और यह दो यानि के पहली यह पोजिशन है एक यह वाली पोजिशन है यह दो पोजिशन है और यहाँ पे यह तीन पोर्ट है एक और दो और तीन यह यहाँ पे तीन पोर्ट है तो ये जो एक नमबर है और ये जो दो नमबर है और ये तीन नमबर है इनका क्या मतलब होता है ये भी आपको समझना होगा तो इसका जो यहाँ पे एक नमबर होता है जो मैं आपको बता दू एक नमबर जो होता है एक नमबर यह पी यानि के प्रेसर लाइन होती है हमारी ठीक है यानि के जो इन लाइन इन पुट लाइन होती है तो जो हमारा यहां पे दो नमबर होता है दो नमबर हमारा आउट पुट लाइन होती है तो यह हमारी जो है आउट पुट होती है और यह हमारी इन होती है रिवर्स आएगी उसको बाहर निकालना होता है अब वो आप यहां पर समझे कि कैसे यह हमारा जो है वाल काम करेगा तो सबसे एज़ी आपको समझने में यहां पर आसानी हो मैं आपको बता देता हूं यहां पर जब सप्लाई आएगी इदर जो यहां पर प्लग है तो हमारी यह वाली पोजिशन जो है एक्टिव हो जाती है तो हमारी यहां से जो है एर ऊपर को जाती है और यहां से जो हमारी एर जाने के बाद यह स्लेंडर में इसको स्लेंडर को फोरवर्ड आगी की साइड कराती है ठीक है तो यह अभी फोरवर्ड कंडिशन में मैंने इसको मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें यह तो उसमें होगा यह कि जो हमारा तीन नंबर होगा वो यहां पर हो जाएगा और हमारा उसके बाद एक नंबर तो यहीं पर होगा और दो नंबर हमारा यहां पर हो जाएगा तो हमारा यहां पर क्या होगा कि यह जो दो नंबर है यह से connect हो जाएगा तो यह सीधा क्या है कि हमारी जो spring की मदद से पीछे जाएगा piston इसका cylinder का तो यह हमारी air निकल के reverse यानि के इस से बाहर आ जाएगी यानि कि जब forward होगा तो उस वक्त क्या होगा उस वक्त तो पहले वाली हमारी इस वाली condition में होएगा क्या तो आपको मैं बता दू जब यहाँ पर supply आएगी तो यहाँ पर जो one है यहाँ पर one है plus और यह two यह दोनों मिलके यानि के in plus out यह हो जाएगा और तीसरा जो number है वो यहाँ पर close रहेगा ठीक है वो line यहाँ पर close रहेगी उसके बाद second में क्या होगा जब इस position में इस condition में हमारा जब यह spool आ जाएगा spring की मदद से और supply यहाँ से हमारी cut हो जाएगी तो तब क्या होगा तब यहाँ पर जो है मैं आपको बता देता हूँ तब यह होगा यहाँ से समझाते हैं आपको समझने में आएसा हनी हो jeb eire dise here यहाँ से जाएगी तो यहाँ吃 दो नंबर में जाएगी दो नंबर में जाने के बाद वो तीन नंबर में पोचएगी और यहाँ से बाहर निकल जाएगी तो अब किया होगा कि यहां से जैसे ही निकलेगा तो या तो इसको ऐसे आप समझ सकते हैं ऐसे मैं आपको समझा दू आसानी रहेगी तो यानिकि टू प्लस थ्री हो जाएगा ठीक है यानिकि क्या होगा यह इन हो जाएगा और यह आउट हो जाएगा एक तरह से यह आउट हो जाएगा ठीक है और यहां पर हमारा जो अब यह बचा एक नंबर यह close हो जाएगा यह हमारा close हो जाएगा बस यह हमारा होगा पहले वाली condition में मैंने आपको बताई दिया 1 प्लस 2 हो जाएगा और 3 हमारा close हो जाएगा और दूसरे वाली condition में 2 प्लस 3 हो जाएगा और पहले वाला close हो जाएगा तो यही यहां पर परिकेरियाश चलती रहती है, तो आपको उमीद है कि काफी कुछ समझ में आ गया होगा, और अगर कुछ थोड़ा बहुत रह गया हो, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं दुबारा से आपको किलियर कर दूगा, कोई इस्व दी है, तो यहां पर एनिमेशन में भी आप देख सकते हैं, कि वन में सप्लाई गई और टू में आउटपुट हो गई, और फिर यहां से वापसी जो आए टू में और फिर यह त्री से रिवर्स हो गई, तो यही सेम परिकेरिया हमारी एनिमेशन में भी आपको दिखाई दे रही होगी, तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, कमेंट में बताईए,